Hello dosto, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका Class Time यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको समझाने वाली हूं Tense। Tense English grammar का ऐसा टॉपिक है जो लगभग सभी compitition exam में आता ही आता है। सभी compitition exam में इसमें से प्रश्न बनते हैं। इस टॉपिक को समझे बिना आप इंग्लिश में अपनी अच्छी पकड़ बना ही नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा प्रयास किया है कि आपको Tense के हर रूल बारीकी से समझा सकूं और उम्मीद है कि आप भी इसको अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस Tense। तो Tense का हिंदी मीनिंग क्या होता है? Tense का हिंदी मीनिंग होता है काल। अब जो ये Tense है ये दो वर्ड की दो वर्ड से मिलकर बना होता है। फर्स्ट होता है समय यानी कि टाइम, और सेकंड होता है वर्क यानी कि काम। तो और इसको आसान शब्दों में हम कहें तो ये Tense English grammar का ऐसा रूल होता है जो समय और वर्क मतलब कि टाइम और कार्य के संबंध को दर्शाता है। तो गाइज एक एग्जांपल के जरिए हम समझ लेते हैं कैसे। तो मैंने यहाँ पे लिखा वह फुटबॉल खेल रहा है, वह फुटबॉल खेल रहा है। अब इसमें जो ये खेल है ये क्या है? कार्य, यानी कि हम इसको वर्ब भी बोल सकते हैं, कार्य। मतलब इसमें क्या पता चल रहा है हमें कि कार्य क्या हो रहा है, खेलने का। तो इससे क्या पता चला हमें कि इसमें वर्क भी है। सेकंड क्या है, जो ये रहा है, इस रहा है से हमें क्या पता चल रहा है कि ये किस टाइम में हो रहा है काम, वर्तमान में यानी कि प्रेजेंट में हो रहा है काम। तो इससे हमें क्या पता चला कि इसमें टाइम भी है। तो गाइज जो Tense है वो टाइम और वर्क के संबंध को दर्शाता है। अब देख लेते हैं हम कुछ, तो अब देखते हैं टाइम। तो टाइम हमारा कितने टाइप का होता है? टाइम होता है फर्स्ट प्रेजेंट Tense मतलब कि वर्तमान काल, पास्ट Tense भूतकाल और फ्यूचर Tense भविष्य काल। टाइम तीन टाइप के होते हैं। और वर्तमान काल जो समय चल रहा है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा मैं लिख रही हूँ, इससे आपको क्या पता चल रहा है कि ये टाइम क्या हो रहा है कि वर्तमान में हो रहा है। सेकंड है मैंने लिखा। अब इस वाक्य से आपको क्या पता चल रहा है कि ये काम क्या है जो बीत चुका है, मतलब कि भूतकाल है, पास्ट Tense का होगा। और सेकंड मैंने लिखा मैं लिखूंगी। अब इस वाक्य से आपको क्या पता चल रहा है कि ये जो वाक्य है इसमें क्या है, भविष्य की बात की जा रही है, फ्यूचर की बात की जा रही है, मतलब कि ये वाक्य फ्यूचर Tense का होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं वर्क। अब जैसे कि टाइम की जो कैटेगरी है तीन टाइप की है, प्रेजेंट Tense, पास्ट Tense और फ्यूचर Tense. ऐसे ही हम वर्क को भी अलग अलग कैटेगरी में बांट देते हैं। तो ये चार कैटेगरी के होते हैं वर्क। फर्स्ट होता है इंडेफिनेट, सेकंड होता है कंटिन्यू, और थर्ड होता है परफेक्ट, और फोर्थ होता है परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब देख लेते हैं कैसे। अब जो इनडेफिनेट है मतलब कि इसका हिंदी मीनिंग होगा अनिश्चित, मतलब कि इसमें जो काम हो रहा होता है वो निश्चित नहीं होता है, फिक्स नहीं होता है। कैसे देख लेते हैं, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे मैं पढ़ती हूँ। अब इसमें टाइम फिक्स नहीं है कि कब पढ़ती हूँ, कहाँ पढ़ती हूँ, कैसे पढ़ती हूँ, कोई भी टाइम फिक्स नहीं है, सिर्फ लिखा हुआ है कि मैं पढ़ती हूँ। तो ये इसमें ये जो इंडेफिनिट Tense है वो क्या डिनोट करता है कि इसमें काम काम होने का टाइम फिक्स नहीं होता है। नेक्स्ट आता है कंटिन्यूअस, मतलब कि इसमें काम जारी रहता है। कैसे, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा मैं पढ़ रही हूँ, तो इस सेंटेंस से आपको क्या पता चल रहा है कि इसमें काम जारी है, पढ़ने का काम जारी है। थर्ड आता है परफेक्ट। अब परफेक्ट में जैसे मैंने यहाँ पे लिखा मैं पढ़ चुकी हूँ, मतलब कि जो पढ़ने का काम है वो हो चुका है। इस सेंटेंस से हमें ये पता चल रहा है काम हो हो चुकना। अब फोर्थ है परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense, मतलब कि परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में ये दर्शाता है कि कुछ काम कुछ समय से वो काम चलता आ रहा है और अभी भी हो रहा है, मतलब वो कंप्लीट भी नहीं हुआ है और चल भी रहा है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा मैं <clears throat> एक बजे से पढ़ रही हूँ, मैं एक बजे से पढ़ रही हूँ, मतलब कि इसमें क्या पता चल रहा है कि मैं एक बजे से मतलब कि पढ़ रही हूँ, मतलब पढ़ने का काम अभी भी जारी है। तो दोस्तों आपको ये समझ में आ ही गया होगा प्रेजेंट Tense, पास्ट Tense और फ्यूचर Tense, और इसकी जो वर्क की कैटेगरी है वो है इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस, चार इसकी वर्क की कैटेगरी है। अब हम इसको छोटे से चार्ट की सहायता से मैं इसको और भी आपको क्लियर करवा देती हूँ। गाइस मैंने आपके लिए यहाँ पर एक चार्ट बनाया है छोटा सा, जिसकी मदद से आप Tense के सारे ही रूल, मतलब कि जो बारह रूल्स है वो याद कर सको। अधिकतर स्टूडेंट्स को बहुत दिक्कत होती है, सब यही सोचकर इस Tense को याद नहीं करते हैं, स्किप कर देते हैं कि इसके जो बारह रूल्स है वो कैसे याद होंगे, बारह रूल्स के जो नेम है वो कैसे याद होंगे। लेकिन मैंने यहाँ आपके लिए ये जो बारह नेम्स है वो याद करना इतना ईजी बना दिया है कि आप बिल्कुल बिना रटे बारह के बारह नाम याद कर लेंगे और कैसे वो देख लेते हैं।
तो जो टाइम के <clears throat> टाइम है वो मैंने आपको बता ही दिया था। टाइम तीन कैटेगरी का होता है, कौन कौन सा, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। और जो वर्क की कैटेगरी है वो भी मैंने आपको बता दी थी कि चार टाइप की होती है, कौन सी होती है, इंडेफिनेट, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब इसके बारे में बनाएंगे हम कैसे, तो हमने यहाँ पे लिया टाइम। टाइम कौन सा है, प्रेजेंट का, प्रेजेंट। और वर्क कौन सा होगा इसमें, इंडेफिनेट, इंडेफिनेट और टेंस, यहाँ से ले लेंगे टेंस। तो ये बन गया हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस। और नेक्स्ट है टाइम लेंगे हम यहाँ पे प्रेजेंट का, प्रेजेंट, और वर्क कौन सा है यहाँ पे, कॉन्टिन्यूअस का, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो ये हमारा बन गया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। अब थर्ड आता है हमारा परफेक्ट, और यहाँ से हम टाइम लेंगे प्रेजेंट का। तो यहाँ पे लिखा हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो ये नेम बन गया हमारा यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अब फोर्थ पे आता है हमारा परफेक्ट कंटिन्यूअस, और यहाँ से हम टाइम लेंगे प्रेजेंट का। तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो गाइज हुए ना आपको ये चारों नाम याद, इनमें आपको रटने की बिल्कुल भी कोई जरूरत नहीं पड़ी। अब ऐसे ही देख लेते हैं नेक्स्ट पार्ट पास्ट टेंस का। तो यहाँ पे हम टाइम लेंगे पास्ट का, तो यहाँ लिखा हमने पास्ट, वर्क लेंगे हम इंडेफिनेट का, पास्ट इंडेफिनेट टेंस। अब गाइस जो इंडेफिनेट टेंस है इसको सिंपल टेंस भी हम कह सकते हैं, पास्ट सिंपल टेंस भी आए एग्जाम में तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब नेक्स्ट आता है कॉन्टिन्यूस, और किसका, पास्ट का। तो यहाँ से लेंगे हम टाइम किसका लेंगे, पास्ट का। तो यहाँ पे लिखेंगे पास्ट और वर्क लेंगे कॉन्टिन्यूस का, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस। और फोर्थ पे आता है हमारा, थर्ड पे आता है परफेक्ट, और यहाँ पे टाइम है पास्ट का, तो यहाँ से लेंगे पास्ट, पास्ट और वर्क लिया हमने परफेक्ट का, पास्ट परफेक्ट टेंस बन गया इससे। अब नेक्स्ट हम लेते हैं यहाँ टाइम लेते हैं पास्ट का, तो यहाँ लिखेंगे पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस। ऐसे करके हमारे जो पास्ट के चारों टेंस है वो हमें याद हो जाएंगे इजीली। अब नेक्स्ट है फ्यूचर टेंस। अब फ्यूचर का हमको कैसे याद करना है, यहाँ से टाइम लेना हमको फ्यूचर का, फ्यूचर, और यहाँ से वर्क लेना इंडेफिनेट का, future indefinite tense. अब नेक्स्ट हमको टाइम लेना है यहाँ से फ्यूचर का, फ्यूचर और वर्क लेना है यहाँ पे कंटिन्यूअस का, फ्यूचर कंटिन्यूअस tense. थर्ड है हमको टाइम, ओ, टाइम लेना है फ्यूचर का, फ्यूचर और यहाँ से वर्क लेना है परफेक्ट का, परफेक्ट tense. फोर्थ पे हमको टाइम लेना है फ्यूचर का, फ्यूचर और वर्क लेना है परफेक्ट कंटिन्यूअस का, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. तो गाइज आपको इसमें समझने में बिल्कुल भी परेशानी आई नहीं आई ना? क्यों? क्योंकि मैंने आपको ये बिना रटे जो बारह Tense है, बारह के बारह Tense आपको याद करा दिए और आई होप कि आपको ये बिना रटे बारह के बारह नाम याद हो गए होंगे। तो गाइज आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके रूल्स स्टार्ट कराने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ सब्जेक्ट, मेन वर्ब, ऑब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब के बारे में। तो देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हम सब्जेक्ट क्या होता है, मेन वर्ब क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब क्या होती है और ऑब्जेक्ट क्या होता है, ये चीज़ देख लेते हैं। तो सब्जेक्ट का हिंदी मीनिंग होता है कर्ता। सब्जेक्ट वह होता है जो कार्य करता है, मतलब कि जो सेंटेंस लिखा हुआ है उसमें हमें ये पता चले कि ये कार्य जो हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है, कौन कर रहा है, तो वो क्या कहलाता है हमारा सब्जेक्ट। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा सचिन फुटबॉल खेल रहा है, सचिन इज प्लेइंग फुटबॉल। अब जो ये फुटबॉल है वो कौन खेल रहा है, फुटबॉल खेलने का काम कौन कर रहा है, सचिन। तो यहाँ पे सचिन क्या हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट। अब नेक्स्ट आता है हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब यानी कि सहायक क्रिया। हेल्पिंग वर्ब कार्य के टाइम को डिफाइन करती है, मतलब जो कार्य का टाइम है वो कब हो रहा है, मतलब कार्य प्रेजेंट में हो रहा है या फिर वो पास्ट में हो गया था या फिर फ्यूचर में होने वाला है या होगा। कैसे, ये देख लेते हैं। अब जैसे कि यहाँ लिखा सचिन फुटबॉल खेल रहा है। अब जो ये है, है ये हमारा हेल्पिंग वर्ब है और जो इंग्लिश में हेल्पिंग वर्ब आएगा हमारा ये इज. अब ये है, ये टाइम के किस पार्ट को डिफाइन कर रहा है कि काम जो है वो क्या है, वर्तमान का है, प्रेजेंट का है। और अगर मैं यहाँ है की जगह था लिख देती कि सचिन फुटबॉल खेल रहा था, तो हमें क्या पता चल रहा है इस था से कि जो काम है वो पास्ट का है। ये जो काम हुआ था फुटबॉल खेलने का वो कब हुआ था, पास्ट में हुआ था। तो सचिन और यहाँ पे आ जाएगा हमारा वॉज, जो हेल्पिंग वर्ब है वो इंग्लिश में भी यहाँ पे चेंज हो जाएगी, सचिन वॉज प्लेइंग फुटबॉल। और यहाँ पे अगर मैं लिख देती सचिन फुटबॉल खेलेगा, ये सेंटेंस ऐसा होता कि सचिन फुटबॉल खेलेगा, तो इस खेलेगा वर्ड से हमें क्या पता चलता कि जो ये काम है वो क्या है, फ्यूचर में होगा। तो इसलिए दोस्तों जो हेल्पिंग वर्ब है वो सेंटेंस बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब थर्ड देख लेते हैं मेन वर्ब, मतलब कि मुख्य क्रिया।
वह शब्द जिसके द्वारा यह पता चले कि सब्जेक्ट क्या कार्य कर रहा है, उस वो क्या कहलाएगी हमारी मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया। तो देख लेते हैं कैसे। अब जो काम हो रहा है वो क्या हो सक क्या क्या हो सकता है, वो खाने का भी हो सकता है, मतलब ईटिंग हो सकता है, पीने का ड्रिंक हो सकता है, जाना गो, आना कम, खेलना प्ले, मतलब कि ये सारे जो काम है और भी बहुत सारे काम है जिसके बिना मतलब कि सेंटेंस बन नहीं पाता है। तो ये जो ये सभी हमारे क्या है, वर्ब है। खाना, पीना, जाना, आना, खेलना, उठना, बैठना, सोना, रोना, ये सभी हमारे क्या हो जाएंगे, वर्ब हो जाएंगे। अब जो ये वर्ब है इनकी तीन फॉर्म्स होती हैं जो जो कि Tense के अलग अलग रूल के अकॉर्डिंग अलग अलग यूज होती हैं। जैसे कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ये तीनों इनकी फॉर्म्स हैं। तो इसमें फर्स्ट फॉर्म क्या होगी, जैसे कि गो है, गो की फर्स्ट फॉर्म क्या होगी, गो, सेकंड फॉर्म होगी वेंट और इसकी थर्ड फॉर्म होगी गॉन। ऐसे ही ईट है यानी कि खाना, तो ईट की फर्स्ट फॉर्म होती है ईट, सेकंड फॉर्म होती है एट और थर्ड फॉर्म होती है ईटन। ऐसे ही जितने भी हमारी वर्ब्स हैं उनकी सबकी तीन फॉर्म्स होती हैं और जो अलग अलग Tense के रूल के अकॉर्डिंग वो सारी फॉर्म्स अलग अलग यूज़ की जाती है। तो ये था हमारा मेन वर्ब के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब थर्ड है फोर्थ है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट यानी कि कोई भी वस्तु हो सकती है। ऑब्जेक्ट कोई भी वस्तु हो सकती है, जैसे कि ऑब्जेक्ट वह होता है जिस इंसान या चीज़ पर काम किया जाता है। मतलब कि यहाँ पे देख लेते हैं हम, पहले हम वर्ब का देख लेते हैं, मेन वर्ब का। यहाँ पे जो ये वर्ब है, ये वर्ब हो गया हमारे खेल। अब जो ये सेंटेंस है सचिन फुटबॉल खेल रहा है, तो इसमें काम क्या हो रहा है, मैंने इसमें क्या बताया था आपको मेन वर्ब में कि वह शब्द जिसके द्वारा यह पता चले कि सब्जेक्ट क्या काम कर रहा है। तो इसमें हमें पता चल ही गया सब्जेक्ट क्या है, सचिन। और जो ये सब्जेक्ट है वो क्या काम कर रहा है, खेलने का। सचिन फुटबॉल खेल रहा है, तो हमें इससे क्या पता चला जो ये खेल है वो क्या है, मेन वर्ब होगा। और जो है वो मैंने आपको बता ही दिया था कि ये हेल्पिंग वर्ब होगी हमारी, और इंग्लिश में ये सब्जेक्ट होगा, नेक्स्ट हेल्पिंग वर्ब, और ये हो जाएगी हमारी जो प्लेइंग है वो मेन वर्ब हो जाएगी। अब जैसे कि मैंने आपको ऑब्जेक्ट में बताया कि ऑब्जेक्ट क्या कोई वस्तु हो सकती है, नाउन, इसको सिंपल शब्द में कहे तो हम नाउन भी कह सकते हैं। मतलब ऑब्जेक्ट वह होता है जिस इंसान या चीज़ पर वो काम किया जाता है। कैसे, अब जैसे मैंने यहाँ पे आप लिखा था सचिन फुटबॉल, ये तीनों चीज़ें हमको समझ में आ गई। अब यहाँ पे क्या बचा, फुटबॉल। अब जो ये फुटबॉल है वो क्या होगा, हमारा ऑब्जेक्ट होगा। कैसे, अब ये सचिन जो अपना काम किसके द्वारा कर रहा है, खेलने का काम किसके द्वारा हो रहा है, किसके द्वारा, फुटबॉल के द्वारा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फुटबॉल ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये चारों चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी कि सब्जेक्ट क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, मेन वर्ब क्या होता है और ऑब्जेक्ट ही हमारे Tense के बारे में basic knowlege. और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको Tense के बारे में सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, आपका माइंडसेट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा Tense क्या होता है, ये कितने टाइप का होता है, किस किस टाइप और इसमें कितने टाइप बन सकते हैं, ये सभी आपको बहुत अच्छी तरह से आ गया होगा। तो दोस्तों मैं नेक्स्ट video में मैं आपके लिए लाऊंगी Tense के रूल, और Tense के रूल इतने ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत इजी है। अगर आपको ये पूरा video जो मैंने अभी तक पढ़ाया है वो समझ में आ गया है और आपने बहुत फोकस करके देखा है इसको और समझ लिया है, तो मैं शॉर्टली कह सकती हूँ कि आगे भी जो Tense है वो आपको बिल्कुल, उसमें बिल्कुल डिफ़िकल्टी नहीं होगी समझ, समझने में। तो दोस्तों अगर video आपको पसंद आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और सभी को शेयर कर दें ताकि मैं ऐसे ही video आपके लिए और भी ला सकूं। ओके गाय, ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।